जैजवार स्वागत्यापमन के न्यूस 36-36 गड़ के अवाज मा मैं हवापमन के सन्मर्नी रज खबर 36 शुरुवात करवो 36 गड़ मा कहे जा थे तिहार के द्वार हरेली तिहार हरेली तिहार 36 गड़ के सबले पहली तिहार आए जैजवार स्वागत्यापमन के न्यूस 36 गड़ के सबले पहली तिहार थे प्रकृती प्रती प्रेम और समर्पड के पर्व हरेली तिहार गाव मनमा धूम धाम से मनाए गई मस्तुरी विकासखन के ग्राम वेल टुकरी के गवठान मा ब्लाक इस्तरिय हरेली तिहार मनाए गई अतिथी मन, क्रिसी अवजार और गव माता के पूजा अर्चना कर कारेक्रम के सुरुवात करी उपाध्यक्ष राज्यंद्र धीवर हकहिस के 36 गड़ मा संस्कृती, विवित्ता और गवराव साली परंपराला सहेजे और सर्रक्षित करे जायवर प्रदेश सरकार के कदम सराहनी अहे किसान मन के खुशाली लही प्रदेश सम्रिध और ससक्त बन ही मौका मा आंगनबारी कारे करता स्वासायता संभू के महिला मन एक से बढ़के एक 36 गड़ी वे अंजन बना के उकर खुशबू भी खेरी हरेली तिवार की बहुत बहुत बढ़ाई आज बड़े ही खुशी की बात है कि आज पूरे 36 गड़ में हरेली तिवार सभी गठानम में जहां जहां बना है मनाया जा रहा है और मानी मुख्य मंत्री जी के एकी सपना है कि जो गाय को स्था है आप लोगों को मालूम होगा कि वीश्वका पहला हमारा चतिजगार राज है जहां पर गोबर की खरिदी हो रहा है और आज से गोम उत्त्रा जो चार रुपए प्रती लीटर में खरिदी क करना है इसके लिए मानी मुख्य मंत्री जी को बहुत-बहुत बढ़ाई आप सभी को बहुत-बहुत बढ़ाई रही बात गोठान में जो चारा के विवस्था उसके लिए भी सासन इसतर से पैसा समीति को दिया गया है और जहां पी जो विवस्था लगेगा बिल्कुल वह इंद सब माख करेश जैसे सहाथ है समुक है हाल्दी लगा रहे हैं को ची लगा रहे हैं जी कांदा लगा रहें तो तो आत्मने भॉर बनाने क starter हमारी पर Bin करने करना है कि जमीनों को आखरन बताया जा रहा है लेकिन फड़कों पर है घर से बाहर अट गलियों पर है विविन प्रकार के अशुधाओं का सामना आम लगेगा उसमें ऐसा नहीं कि एक साथ हम पूरे सभी जैनुवर को एक साथ लाकी कठा कर सके थोड़ा से टाइम लगे में दिखता थो आप कंसके बहुत कुछ कम भी हुआ है कि मस्तूरी छेत्र के जंताला गाडा गाडा बधाई हमर चत्तिसगर के जंताला गाडा गाडा बधाई और आज हम सब हरेली मनाइला बेल्टुकरी गाओं में आहन सरपंच कलुक के साथमा राजेंद राठोड़ जी हैं हमर संतराम जी हैं और पुरा राजन धीवर जो हमर अध्यक्ष है आज हम सब मिल जूल करके यहां हरेली मनाथ हरेकर बहुत-बहुत सुपकामनाएं है जो गाओं की अधोसान रचना का तो निर्मान हो रहा कि बारवेट वायर खिचा गया है भवन बन गया है उसके बन वैवस्ता है कहीं ने कहीं सरकार को उसके लिए भी सुझाओ और गाइडलाइन देना चाहिए कि एक सरपंच है अपने पूरी जुम्मेदारी के साथ उसका निर्वहन कर रहा है लेकिन उसके पास चरवहा नहीं है उसके पास चार महने के लिए कोई पक्की वैवस्ता नहीं कॉंसेप्ट आता है कि गाय सुबह जाएगी रात को घर से निकल के आएगी तो उसको लाने के लिए भी यहां पर वैवस्था नहीं है